सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस Noise colour fit impact smart watch को स्मार्टफोन से connect करके कंप्लीट एक एक फीचर्स कैसे यूज कर सकते हैं, कंप्लीट खुद का फोटो सेट करना, कॉलिंग सेटअप हो गया, कंप्लीट smartwatch को कैसे यूज कर सकते हैं इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप जब आप smartwatch को ऑन करोगे तो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा। तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो जिससे connect करना है, या फिर आपको प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पे चले जाना है एंड कुछ इस तरीके से नॉइज़ फिट फोकस करके सर्च करना है एंड सर्च करके ये ऐप को इंस्टॉल कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। सो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इंस्टॉल कर लिया है। एंड इसको ओपन करने से पहले कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन ऑन होना चाहिए, तो मैंने फ़िलहाल फ़ोन को वाईफाई से connect रखा है। इसी के साथ फ़ोन में जो है ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए फ़ोन का, एंड फ़ोन का लोकेशन जो है ऑन होना चाहिए। सो ये सभी चीज़ें जो है अभी ऑन है। एंड चलिए हम ऐप को ओपन करते हैं। सो कुछ इस तरीके से हम ऐप को ओपन कर लेते हैं। एंड ऐप को ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको एग्री पे क्लिक कर देना है, सबसे नीचे वाला ऑप्शन है। एंड यहाँ पे लॉगिन करने के लिए बोल रहा है, तो यहाँ पे अभी मैं बिना लॉगिन किए यूज़ करूँगा, तो यहाँ पे मैं ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ, यूज़ विदाउट अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप अपना निकनेम डाल सकते हो, यहाँ पे अपना बर्थडे सिलेक्ट कर दे सकते हो, यहाँ से आप अपना जेंडर सिलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे हाइट सिलेक्ट कर देना है, यहाँ से आप अपना वेट सिलेक्ट कर देना है, इसी के साथ यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद फिर से यहाँ पे मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। उसके बाद लोकेशन का परमिशन मांग रहा है, यहाँ पे आपको ओके कर देना है एंड यहाँ पे वाइल यूजिंग the app पे क्लिक कर देना है। सो यहाँ पे देख सकते हो अब सर्चिंग स्टार्ट हो गया है एंड यहाँ पे देख सकते हो सर्च में हमारा smartwatch आ गया है, कलर फिट इम्पैक्ट करके सबसे ऊपर वाला है। यहाँ पे हम connect पे क्लिक कर देते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पे देख सकते हो कनेक्टिंग स्टार्ट हो गया है एंड यहाँ पे smartwatch पे एक राइट का साइन आ रहा है, कंफर्मेशन कंफर्म कर देना है। तो यहाँ पे जो राइट वाला बटन है इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पे देख सकते हो बाइंड सक्सेस हो गया है। अभी जो हमारा smartwatch है स्मार्टफोन से कम्प्लीटली connect हो गया है। एंड देख सकते हो कुछ इस तरीके का ब्लूटूथ पेयरिंग का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आपको पेयर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। पेयर पे क्लिक करते ही देख सकते हैं ब्लूटूथ से जो है smartwatch Connect हो गया है। फ़ोन से तो ऐप से तो connect हो ही गया है, साथ ही में ब्लूटूथ से भी connect हो गया है। एंड यहाँ पे देख सकते हो smartwatch में कुछ ऐसा ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे एक बार स्लाइड अप कर देना है, स्लाइड डाउन करना है, फिर से स्लाइड डाउन करके स्लाइड अप कर देना है, स्लाइड लेफ्ट करना है, कुछ इस तरीके से। अब हमारा smartwatch कंप्लीट रेडी हो गया है। एंड एक और चीज़ आपको मैं बता दूं, जैसे कि आपने देखा ब्लूटूथ से connect करने का ऑप्शन आया तो मैंने connect कर लिया। अगर ब्लूटूथ से connect करने का ऑप्शन नहीं आता है एंड ब्लूटूथ से connect नहीं होता है तो आपको डायरेक्ट ब्लूटूथ सेटिंग में चले जाना है। फ़ोन के फ़ोन के ब्लूटूथ सेटिंग में जाके डायरेक्ट आपको मैनुअली सर्च करके कलर फिट जो इम्पैक्ट है इसको connect करना है स्मार्टफोन के ब्लूटूथ से। जब तक आप स्मार्टफोन के ब्लूटूथ से smartwatch को connect नहीं करेंगे तब तक आप कॉलिंग फीचर का यूज नहीं कर पाएंगे और काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आएंगे। तो आपके आपको जो है फ़ोन के ब्लूटूथ से कुछ इस तरीके से सर्च करके connect कर लेना है। तो देख सकते हैं अभी हमारा कनेक्टेड है कलर फिट इम्पैक्ट।
इसी के साथ चलिए हम फिर से ऐप पे आते हैं एंड देखते हैं कंप्लीट और फीचर्स जो है कैसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे डिवाइस का ऑप्शन है, देख सकते हैं। तो ये डिवाइस वाले ऑप्शन पे हम आ जाते हैं। इसके बाद देख सकते हो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ पे मैं इसको I know पे क्लिक कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। इसी के साथ देख सकते हो कुछ ऐसा ऑप्शन है, यहाँ पे देख सकते हो कनेक्टेड है अभी हमारा smart watch and battery percentage वगैरह शो कर रहा है यहाँ पे। एंड यहाँ पे देख सकते हो जो सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पे पुश नोटिफिकेशन का है यहाँ पे। तो अगर हम इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं पुश नोटिफिकेशन पे, तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। जैसे कि अगर कॉल अलर्ट चाहिए तो यहाँ पे ऑन कर देना है। इसको अगर आप ऑन कर देना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है, जो भी परमिशन मांगेगा आपको ऑलो कर देना है। इतना करने के बाद जो भी कॉल वगैरह आएगा वो अब आपके smartwatch पे रिसीव होगा। इसी के साथ बात करें जैसे कि हमें सोशल मीडिया का व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम किसी का अगर मैसेजेस वगैरह आए, नोटिफिकेशंस वगैरह आए, वो नोटिफिकेशन अगर हमें smartwatch पे रिसीव करना है तो यहाँ से इसको भी ऑन कर देना है। अगर मुझे व्हाट्सएप का चाहिए तो व्हाट्सएप का यहाँ से ऑन कर दूंगा, ओके करूँगा। एंड यहाँ पे नॉइज़ फिट फोकस पे मैं क्लिक करूँगा एंड इसको जो है यहाँ पे एनेबल कर देना है, यहाँ से ऑलो कर देना है। इतना करने के बाद फिर से हमें एप्लीकेशन पे बैक आ जाना है। एंड अब हम व्हाट्सएप का यहाँ से ऑन करते हैं, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन ऑन हो गया है। एंड अब अगर कोई भी कॉल आता है या कोई भी व्हाट्सएप पे मैसेज वगैरह आता है वो हमारे smartwatch पे भी रिसीव होगा। एंड अभी आपको मैं दिखा देता हूँ। सो, सबसे पहले चलिए व्हाट्सएप का दिखाता हूँ। कोई भी नोटिफिकेशन अगर हमारे स्मार्टफोन में आता है तो smartwatch पे कैसे शो होगा। सो, एक दूसरे फ़ोन से मैंने इस फ़ोन के व्हाट्सएप पे नोटिफिकेशन सेंड कर दिया है, मैसेज सेंड कर दिया है। एंड अभी हम देखेंगे, देख सकते हैं मैसेज रिसीव हो गया है स्मार्टफोन पे भी एंड smartwatch पे भी कुछ इस तरीके से देख सकते हैं नोटिफिकेशन आ गया है। एंड अगर इसे हमें फिर से देखना है तो smartwatch पे हमें यहाँ पे स्लाइड डाउन करना है। स्लाइड डाउन करेंगे तो यहाँ से आप मैसेजेस देख सकते हो कुछ इस तरीके से क्लिक करके कोई भी व्हाट्सएप, फेसबुक, इंस्टाग्राम का नोटिफिकेशंस वगैरह मैसेजेस वगैरह आएंगे तो कंप्लीट आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो है व्यू कर सकते हो, देख सकते हो। एंड चलिए एक बार आपको कॉलिंग का दिखा देता हूँ, कॉल आएगा तो किस तरीके से smartwatch में हमारे शो होगा। सो एक दूसरे स्मार्टफोन से मैंने कॉल कर दिया इस स्मार्टफोन पे एंड अभी हम देखेंगे कॉलिंग का किस तरीके से शो होगा। सो देख सकते हैं कॉल आ गया है एंड हमारे smartwatch पे भी कॉल आ गया है एंड देख सकते हैं कुछ इस तरीके से रिंग होगा एंड कुछ इस तरीके से नोटिफिकेशन आएगा। यहाँ से आप वॉल्यूम कम ज़्यादा भी कर सकते हो, यहाँ से रिसीव करके smartwatch से ही कॉल पे बात कर सकते हो। सो देख सकते हो यहाँ पे कॉल रिसीव हो गया है एंड यहाँ से आप म्यूट भी कर सकते हो, यहाँ से कॉल को ट्रांसफ़र भी कर सकते हो फ़ोन पे। सो जैसे कि अभी आपने देखा कॉल आया तो जो कॉन्टैक्ट का नेम था वो शो कर रहा था। तो कभी-कभी आपके साथ प्रॉब्लम आएगा कि कॉन्टैक्ट का नेम शो नहीं करेगा, नंबर ही शो करेगा। तो आपको क्या करना है, ब्लूटूथ सेटिंग में चले जाना है। कुछ इस तरीके से क्लिक करके रखता हूँ, ब्लूटूथ सेटिंग में आ जाना है। एंड ब्लूटूथ सेटिंग में कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कलर फिट जो इम्पैक्ट smartwatch है हमारा, यहाँ पे इसके सामने जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। एंड ये जो कॉन्टैक्ट शेयरिंग वाला ऑप्शन है इसको आपको एनेबल कर देना है। इसको अगर आप एनेबल कर देंगे तो जब भी कॉल आएगा तो कॉन्टैक्ट का नेम शो करेगा।
तो कुछ इस तरीके से यहाँ से आप कर सकते हो। इसी के साथ बैक आते हैं, देखते हैं और फीचर्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आप जो है अलार्म सेट कर सकते हो, यहाँ से अलार्म का ऑप्शन है। इसी के साथ बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो Watch Faces करके एक ऑप्शन है। तो Watch Faces वाले ऑप्शन में हम यहाँ पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से। सो कुछ इस तरीके से यहाँ पे काफ़ी सारे Watch Faces देखने के लिए मिल जाते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हो रहा है, थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करते हैं। सो देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको Watch Faces देखने के लिए मिलता है क्लाउड बेस्ड। तो कोई भी अगर Watch Faces यहाँ से सेट करना है तो सिंपली उस पर आपको क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद ये जो पुश का ऑप्शन है यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। पुश वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। सो यहाँ पे हमें थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे देख सकते हो प्रिपेयरिंग हो रहा है एंड यहाँ पे स्टार्ट हो गया है सेट होना। अगर हम मैं दिखा दूँ smartwatch पे तो देख सकते हैं अभी थोड़ी देर में smartwatch पे भी शो करेगा एंड यहाँ पे स्टार्ट हो गया है एंड थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करते हैं। सो देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्ट हो गया है एंड कंप्लीट यहाँ पे देख सकते हैं smartwatch में भी शो हो रहा है एंड थोड़ा सा हमें वेट करते हैं, यहाँ पे देखेंगे अभी किस तरीके से ये फोटो जो है हमारे smartwatch पे सेट हो जाता है। सो देख सकते हैं सक्सेसफुली यहाँ पे सेट हो गया है एंड कंप्लीट कुछ इस तरीके से हमारा फोटो जो है वॉच पे दिख रहा है। यहाँ से कोई भी फोटो जो है smartwatch पे कुछ इस तरीके से आप सेट कर सकते हो। एंड बात करें खुद का फोटो जो है smartwatch पे कैसे सेट कर सकते हो। सो यहाँ पे देख सकते हो सबसे ऊपर वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे एक पेंसिल का आइकन बना हुआ है। तो इस पेंसिल वाले आइकन पे हमें क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। अब कुछ इस तरीके से ऑप्शन ओपन होगा। यहाँ पे आपको बैकग्राउंड के नीचे जो प्लस का आइकन है इस पे क्लिक करना है, प्लस वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे सिले-, सिलेक्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। सिलेक्ट वाल सिलेक्ट पे क्लिक कर देना है। सिलेक्ट पे क्लिक करने के बाद जो भी आपको फोटो सेट करना है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। सो यहाँ पे मैं ये फोटो फिलहाल है मेरे पास, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ से क्रॉप कर लेना है, ठीक है। मैं क्रॉप कर लेता हूँ। उसके बाद ऊपर में राइट पे क्लिक कर देना है यहाँ पे एंड कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे स्टाइल वाले ऑप्शन पे आना है, ठीक है। स्टाइल वाले ऑप्शन पे आ जाना है। यहाँ से आप time change colour time colour जो है चेंज कर सकते हो। टाइम का जो कलर है वो यहाँ से आप सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। तो यहाँ पे मैं वाइट रखता हूँ। यहाँ पे पोजीशन भी आप चेंज कर सकते हो। पोजीशन वाले ऑप्शन पे अगर मैं आता हूँ, टाइम को ऊपर रखना है, साइड में रखना है, इस तरीके से आप सेट कर सकते हो। फिलहाल मैं नीचे रखता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, क्रिएट डायल पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो क्रिएट डायल का ऑप्शन है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया है। तो थोड़ा सा हमें यहाँ पे वेट करना है एंड देख सकते हैं यहाँ पे फिर से हमें पुश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जो पुश का ऑप्शन आ गया इस पे हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं प्रिपेयरिंग हो रहा है एंड यहाँ पे सेट होना स्टार्ट हो गया है। एंड यहाँ भी हमें थोड़ा सा वेट करेंगे तो फटाफट जो हमारा ये खुद का फोटो जो है वॉच पे सेट हो जाएगा। तो थोड़ा सा हम यहाँ पे वेट करते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो ऑलमोस्ट 90% हो गया है एंड कंप्लीट होने वाला है यहाँ पे। सो देख सकते हैं यहाँ पे कंप्लीट होते ही हमारा खुद का फोटो आप देख सकते हो किस इस तरीके से जो है smartwatch पे सेट हो गया है। एंड कोई भी फोटो जो है smartwatch पे आप सेट कर सकते हो, कोई भी पिक्चर आप गैलरी से smartwatch पे कुछ इसी तरीके से जो है आप कंप्लीट सेटअप कर सकते हो।
इसी के साथ चलिए हम बैक आते हैं कुछ इस तरीके से। एंड बैक आने के बाद और हम देखते हैं क्या यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हो वेदर रिपोर्ट्स का एक ऑप्शन है, तो वेदर रिपोर्ट्स को भी आपको यहाँ से एनेबल कर देना है, तो आप जो है वेदर आप अपने smartwatch से देख पाएंगे। यहाँ से राइज टू वेक फीचर को ऑन ऑफ कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो यहाँ से फाइंड my device का यूज़ कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर क्लिक करूँगा तो हमारा smartwatch जो है वाइब्रेट होना स्टार्ट हो गया है, जैसे कि अभी मैं फील कर पा रहा हूँ। इसी के साथ बात करूँ तो यहाँ से आप रिस्ट प्रेफरेंस पे सिलेक्ट करके यहाँ से आप smartwatch को किस हैंड में, किस रिस्ट में पहनना चाहते हो वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। वही बात करें तो यहाँ से आवर्स का जो स्टाइल है वो यहाँ से आप 12 आवर और 24 आवर में चेंज कर सकते हो। तो यहाँ मैं 12 आवर फॉर्मेट को रखता हूँ। यहाँ से देख सकते हो एक फ्रीक्वेंट कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है, तो यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से एंड अगर प्लस करके कोई भी कॉन्टैक्ट हम यहाँ पे ऐड कर देंगे तो वो हमारे smartwatch पे शो होगा। अगर मैं इस साइड स्लाइड करता हूँ, नॉइस बज वाले ऑप्शन में अगर मैं जाता हूँ यहाँ पे एंड यहाँ पे देख सकते हो नीचे कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है, तो कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन पे अगर मैं क्लिक करूँगा देख सकते हो अभी कोई भी कॉन्टैक्ट शो नहीं कर रहा है। एंड चलिए यहाँ से अभी हम कॉन्टैक्ट ऐड करते हैं। सो यहाँ से मैं प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ, नीचे जो प्लस का ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो भी कॉन्टैक्ट आपको सेट करना है वो सिलेक्ट कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो ये जो है सेटअप हो गया है। अब अगर हम smartwatch में देखेंगे तो ये कॉन्टैक्ट जो है हमारे smartwatch में शो होगा। तो अगर मैं कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन में जाता हूँ तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से एंड यहाँ पर क्लिक करके मैं डायरेक्ट कॉल भी कर सकता हूँ। इसी के साथ बात करते हैं यहाँ से आप रिसेंट कॉल्स भी देख सकते हो, जो भी कॉल हिस्ट्री वगैरह है यहाँ से आप नंबर डायल करके भी कॉल कर सकते हो। एंड इसी के साथ चलिए बात करते हैं आगे और फीचर्स का कैसे यूज़ करना है। एंड यहाँ पर टोटल जो है आप 10 कॉन्टैक्ट ऐड कर सकते हो, ठीक है। चलिए बैक आ जाते हैं यहाँ पे। यहाँ पर यहाँ पे as a shutter button use कर सकते हो, यहाँ पे आप smartwatch को रीसेट भी कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो फर्मवेयर वर्जन एक लिखा हुआ है, यहाँ पे हमें क्लिक करना है एंड इसको आपको चेक करते रहना है, ठीक है। कभी भी अपडेट आता है तो अपडेट कर लेना है। सो ये तो हो गया कंप्लीट smartwatch को स्मार्टफोन से connect करके एक एक फीचर्स कैसे यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कुछ फीचर्स आप smartwatch से कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो अगर आप डिस्प्ले पे कुछ इस तरीके से प्रेस करके रखते हो तो कुछ Watch Faces कुछ इस तरीके से आप वो smartwatch से ही चेंज कर सकते हो। इसी के साथ बात करें तो ये वर्किंग क्राउन है, तो आप इसको रोटेट करके भी कुछ इस तरीके से आप Watch Faces चेंज कर सकते हो, जैसे कि आप देख पा रहे हो। इसी के साथ आगे बात करें तो अगर आप डिस्प्ले पर स्लाइड डाउन करते हो तो मैसेजेस वगैरह देख सकते हो। अगर आप डिस्प्ले पर स्लाइड अप करते हो तो यहाँ से भी कुछ फीचर्स का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप सेटिंग्स में जा सकते हो। सेटिंग्स में यहाँ पे डायल का ऑप्शन है, यहाँ से आप कोई भी Watch Faces चेंज कर सकते हो। इसी के साथ वाइब्रेशन एंड रिंग पे जाके यहाँ से आप इंटेंसिटी एडजस्ट कर सकते हो एंड वाइब्रेशन या रिंग को ऑन ऑफ भी कर सकते हो। यहाँ से आप ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। ऑल्सो यहाँ से आप रिस्ट वेक फीचर का टाइमिंग आप चेंज कर सकते हो एंड यहाँ पे स्क्रीन टाइम आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो कितने सेकंड बाद डिस्प्ले ऑफ होना चाहिए। साथ ही बात करें तो यहाँ से अबाउट में जाके वॉच के बारे में देख सकते हो, यहाँ से पावर ऑफ कर सकते हो, रीसेट कर सकते हो एंड रीस्टार्ट कर सकते हो।
इसी के साथ बैक आते हैं एंड अगर हम इस साइड स्लाइड करते हैं तो नॉइस हेल्थ में जाके आप हेल्थ रिलेटेड फीचर्स का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप स्पोर्ट्स मोड का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से स्पोर्ट्स रिकॉर्ड देख सकते हो, यहाँ से भी आप मैसेजेस वगैरह देख सकते हो। अगर नॉइस बज वाले ऑप्शन में जाते हो तो यहाँ से आप कॉलिंग का यूज़ कर सकते हो, जैसे कि रिसेंट कॉल्स देख सकते हो, डायल पैड का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से कॉन्टैक्ट्स भी देख सकते हो। इसी के साथ बात करते हो यहाँ से आप कंप्लीट वेदर अपडेट व्यू कर सकते हो, वेदर देख सकते हो आप अपने शहर, आप अपने सिटी का कंप्लीट वेदर यहाँ से आप व्यू कर सकते हो। इसी के साथ बात करें तो यहाँ से कैमरा कंट्रोल, म्यूजिक कंट्रोल का यूज़ कर सकते हो। अगर आप क्लॉक वाले ऑप्शन में जाते हो तो यहाँ से stop watch, alarm and timer का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ से आप ब्रीथ एक्सरसाइज कर सकते हो। आगे बात करें तो वॉइस असिस्टेंट का यूज़ कर सकते हो। ऑल्सो यहाँ पे आपको गेम्स देखने के लिए मिल जाते हैं, तो टोटल यहाँ पे आपको टू गेम्स देखने के लिए मिल जाते हैं जो कि फन या टाइम पास के लिए प्ले कर सकते हो। यहाँ पे ऐप पे अगर आप क्लिक करते हो तो इसको, इसको स्कैन करके भी जो है इसके ऐप को डाउनलोड कर सकते हो जिससे हमने कनेक्ट किया। एंड ऑल्सो बात करें तो फाइंड माई फ़ोन का यूज़ कर सकते हो एंड यहाँ से भी जो आप सेटिंग्स में जा सकते हो। इसी के साथ बैक आते हैं एंड अगर हम इस साइड स्लाइड करते हैं तो कुछ इस तरीके से यहाँ से स्टेप्स काउंट देख सकते हो, कैलोरीज काउंट देख सकते हो एंड डिस्टेंस काउंट जो है यहाँ से आप व्यू कर सकते हो। यहाँ से आप देख सकते हो आप स्लीप मॉनिटरिंग का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से आप हार्ट रेट मॉनिटरिंग का यूज़ कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो यहाँ से S P O two monitoring का यूज़ कर सकते हो, यहाँ से भी आप वेदर व्यू कर सकते हो एंड कंप्लीट smartwatch को कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। सो I hope जो भी आपके डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए हों एंड कंप्लीट कैसे कनेक्ट करके कंप्लीट कैसे smartwatch को यूज़ करना है आ गया होगा। बाकी अगर कोई भी क्वेश्चन होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है फ्रेंड्स, thank you.